Sanjay Singh aam aadmi party के बड़े नेता हैं, राज्यसभा के सांसद हैं, उन्होंने क्या कहा है केजरीवाल के इस्तीफा देने से पहले? कुछ देर पहले ही मेरी सहयोगी ने उनसे बात की है।
नमस्कार, स्वागत आपका News 24 पर। मैं आपके साथ पूजा राठौर शर्मा और इस वक्त हमारे साथ आप सांसद Sanjay Singh जी जुड़ गए हैं सीधा। Arvind kejriwal के इस्तीफे की खबर के बीच राजनीति में एक नया भूचाल यहां देखने को मिल रहा है और Sanjay Singh हमारे साथ है। तो Sanjay Singh, ये कौन सा मास्टर स्ट्रोक खेला गया aam aadmi party की तरफ से? लंबे वक्त से जब जेल के अंदर थे, इस्तीफे की मांग होती रही, तब नहीं दिया, अब क्यों?
देखिए, ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी के मकसद को फेल किया arvind kejriwal जी ने। इस्तीफा नहीं दिया इसलिए कि लोकतंत्र की रक्षा करनी है। इस्तीफा नहीं दिया क्योंकि संविधान को बचाना है। इस्तीफा नहीं दिया क्योंकि aam aadmi party को बचाना है। इस्तीफा इसलिए नहीं दिया कि अगर arvind kejriwal जी इस्तीफा दे देते तो अलग-अलग राज्यों में विपक्ष की सरकारें गिराई जाती, खरीद फरोख्त किया जाता, सरकारों को तोड़फोड़ किया जाता, इसलिए उन्होंने जेल में रहते हुए इस्तीफा नहीं दिया। अगर उसूलों और सिद्धांतों की बात आप करेंगी तो उनचास दिन की सरकार जिसमें वो पांच साल के लिए मुख्यमंत्री बने थे, सिद्धांतों की बात आई तो उनचास दिन की सरकार से उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। उन्होंने कमिश्नर के पद से इस्तीफा दिया। कोई पद का मोह arvind kejriwal को नहीं है। आज जनता के बीच में जाएंगे और वो पूछ रहे हैं कि ईमानदार है या गुनहगार केजरीवाल, ये आपको तय करना है। प्रचंड बहुमत से फिर से जीत के आएंगे, जैसे सड़सठ और बासठ सीटें पहले लेके आए। और उसका कारण है बहुत साफ तौर पे, एक ऐसा मुख्यमंत्री जिसने बिजली फ्री दिया, पानी फ्री दिया, शिक्षा फ्री दिया, इलाज फ्री दिया, बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा फ्री दी, माताओं बहनों के लिए बस की फ्री यात्रा कराई और बावजूद इसके मुनाफे का बजट दिया। एक भाजपा शासित राज्य आप बताइए जहां पर इतनी सुविधाएं जनता को फ्री में मिल रही हैं और उसके बावजूद मुनाफे का बजट हो। और क्या है ये केस? झूठ का पहाड़, एक सबूत नहीं मिला केजरीवाल के खिलाफ, ना कोई संपत्ति, ना कोई गहना, ना कोई जमीन का टुकड़ा, ना कोई फ्लैट। आपने एक झूठा बेबुनियाद केस खड़ा किया और अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया कि सीबीआई ईडी तोता है। उसी तोते का इस्तेमाल करके मोदी और अमित शाह जी ने गिरफ्तारी कराई है। जरा सी भी नैतिकता हो तो अमित शाह को इस्तीफा देना चाहिए अपने पद से। एक चुने हुए मुख्यमंत्री को, एक लोकप्रिय मुख्यमंत्री को काम नहीं करने दिया गया और उनको बार-बार गिरफ्तारी से लेके बार-बार उनके कामों में अड़चने लगाने का काम किया गया।
तो दबाव, क्योंकि भाई सुप्रीम कोर्ट से भी तो सशर्त ही जमानत मिली ना, जिसमें वो मुख्यमंत्री वाला कोई काम नहीं कर पाते, सचिवालय नहीं जा पाते, कोई फाइल साइन नहीं कर पाते, और ऊपर से एक दबाव जब बीजेपी विधायक राष्ट्रपति के पास पहुंच गए चिट्ठी लेकर, तो क्या ये भी एक दबाव था या एक सहानुभूति हासिल करने की कोशिश?
अरे मैडम, अरे मैडम, आप एक चीज बताइए, Arvind kejriwal के काम में कब अड़चन नहीं लगाई गई? arvind kejriwal देश के वो मुख्यमंत्री हैं आजादी के बाद जो एलजी के घर नौ दिन तक धरने पर बैठे रहे, मोहल्ला क्लिनिक का काम कराने के लिए, राशन की घर घर डिलीवरी कराने के लिए। तो arvind kejriwal के किस काम में अड़चन नहीं डाला गया? हमारी सर्विसेज की पावर छीन ली गई, हमारे सारी ताकत छीनी गई, बावजूद इसके उन्होंने लड़के काम किया है दिल्ली के लोगों के लिए। तो इसलिए ये तो बेबुनियाद बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसी शर्त लगा दी। अरे भाई, कोई ऐसी शर्त नहीं लगाई जिससे वो अपना कोई जरूरी काम नहीं कर सकते।
नहीं तो अब तो वो मांग करें, आप नवंबर में आप करा लीजिए विधानसभा चुनाव, समय से पहले करा लीजिए। और दूसरी बात, अब नया CM, अब सबसे बड़ा सवाल इस वक्त यही है Sanjay Singh जी कि अब CM होगा कौन या होंगी?
देखिए, ये तो हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी कहते हैं वन नेशन वन इलेक्शन। वो तो बार-बार इस बात की वकालत करते हैं कि सारे चुनाव एक साथ होने चाहिए। तो पहले तो गलती उन्होंने की कि महाराष्ट्र और झारखंड का चुनाव नहीं कराया, हरियाणा और जम्मू कश्मीर का कराया। तो अब तो अगर मान लीजिए नवंबर में चुनाव है महाराष्ट्र और झारखंड का, उसी में दिल्ली का भी करा ले, क्या समस्या है? फिलहाल ये चुनाव आयोग को तय करना है। आज केजरीवाल जी ने मांग किया है कि नवंबर में चुनाव करा लें, हम उसके लिए तैयार हैं।
तो क्या लग रहा है आपको, कौन-कौन से चेहरे आपको लग रहे हैं? क्या मैं इस वक्त दिल्ली के भावी CM से बात कर रही हूँ, क्या मैं ऐसा कह सकती हूँ?
ऐसा बिल्कुल आप ना कहिए और ऐसा कोई कंफ्यूजन अपने दर्शकों के बीच में भी मत पैदा कीजिए। मैं फिर से दोहरा रहा हूं, arvind kejriwal जी ने आज अपनी स्पीच में कहा है विधायक दल की बैठक में तय किया जाएगा अगला मुख्यमंत्री कौन होगा।
तो क्या सुनीता केजरीवाल, क्या वो हो सकती हैं?
अब देखिए, मैं आपसे यही फिर कह रहा हूं कि विधायक दल की बैठक में तय होगा अगला मुख्यमंत्री कौन होगा।
तो ऐसे में Sanjay Singh जी, क्योंकि हरियाणा का चुनाव, बिल्कुल, क्योंकि हरियाणा का चुनाव उसी को लेकर arvind kejriwal उनका बाहर आना, उसको जोड़कर देखा जा रहा है।
जो हमारा पार्टी का आधिकारिक बयान है मैं वही रिपीट कर सकता हूं बार-बार आपके सामने।
अब ऐसे में हरियाणा को लेकर, क्योंकि चिंतन मंथन चल ही रहा है, दिल्ली की तरफ तो आपने सभी का ध्यान घुमा ही दिया है इस्तीफे के पेशकश करके, तो अब ऐसे में हरियाणा के चुनाव को लेकर भी इसे एक तरह से एक एक रणनीति जो बनाई गई है आपकी तरफ से, उसी के लिए कहा जाए कि अब आगे बढ़ती हुई इसी पर aam aadmi party की रणनीति दिखेगी।
नहीं, हरियाणा के चुनाव में भी केजरीवाल साहब की, केजरीवाल साहब की रैलियां, सभाएं वहां पर भी होंगी, वहां पे भी होंगी और वहां मजबूती से हम लड़ेंगे हरियाणा का चुनाव भी।
लेकिन गठबंधन हुआ नहीं ना Sanjay Singh जी, गठबंधन हुआ नहीं, एक मजबूती वहां से भी मिल रही थी, एक स्ट्रॉन्ग मैसेज वहां से भी जा सकता था।
अब छोड़िए उसकी उसकी चर्चा बार बार करने की आवश्यकता नहीं। अब तो चुनाव एकदम चुनाव की पीक टाइम पे हम लोग हैं, तो अब उसके प्रचार में और उसके अभियान में जुटे हुए हैं। अब समझौता हुआ नहीं हुआ उन बातों का अब कोई मतलब नहीं।
मनीष सिसोदिया, उनका भी अभी हालिया ट्वीट आया है, उसको लेकर आपका, आपकी क्या प्रतिक्रिया?
Thank you.
आखिरी आखिरी सवाल है Sanjay Singh जी।
मैं उनका ट्वीट देख नहीं पाया, मैं तो लगातार आप लोगों के सवालों का जवाब दे, दे रहा हूं। मैं देख नहीं पाया मैं उनका ट्वीट, आपके सवालों का जवाब दे, दे रहा हूं। कई चैनल्स पे बैठा हूं इसलिए मैं देख नहीं पाया। प्लीज।